तो जैंद बच्चों लेकर आचको मैं आप लोग लिए क्लास 12 से और्गैनिक केमिस्ट्री का चैप्टर नमबर वन और नेम अब दा चैप्टर इस हेलो अलकेंज एंड हेलो अरेंज तो यहां पर क्लास 12 की और्गैनिक कैमिस्ट्री की करें तो यहां पर साथ में करके चलेंगे बजाए इसके कि हम आपको यह क्या दें क्लास 11 की chemistry करका यह तब यहाँ पर हम आपको पढ़ाएंगे बट ऐसा नहीं होगा बिल्कुल 0 से start करेंगे आपको class 12 की chemistry को और बिल्कुल 0 से लेकर advance तक जितना भी हो पाएगा बोड के लेवल का पूरा बहुत अच्छे तरीके सा आपको हम करवा देंगे तो चलिए start करते हैं सबसे पहले basic चीजों से और basic चीजों में हमारे पाद जो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए यह जो आपको पता होना चाहिए वो एक nomenclature है देखिए अभी मैं chapter पे नहीं nomenclature ही होने वाला है चलिए तो सबसे पहले हम यहां पर nomenclature heading डालते हैं और nomenclature में सबसे पहले जो चीजे देखेंगे वो basic चीजे देखेंगे देखिए nomenclature का मतलब होता है किसी भी compound का नाम करना जैसे एक बच्चा पैदा हुआ हमने उसका नाम करन करवा दिया ठीक उ कुछ रोल्स होंगे ठीक है ना कुछ रोल्स को हमें फॉलो करके उसका नाम जो हो रखना पड़ेगा तो यह नोमन के लिजर हमारे पास organic जो compound उनके ही रखने पड़ेंगे ठीक है चलिए तो उसके लिए किसी भी चीज का अगर आप नोमन के लिजर करना चाहते हैं तो उसक आपके पास तीन चीजों की जरूरत पड़ेगे चीजों को समझेगा उसके लिए आपको सबसे पहला होगा आपके पास prefix यह क्या आपके पास, prefix, एक चीज और बता तो, notes आपको साथ साथ में बनाना है, ठेक ना, सबसे पहले जो need पढ़ेगी हो रहेगा, आपके पास, prefix कुछ components होंगा, compounds होंगा, उसके, उसके बाद आपको जरूरत पढ़ेगी यहाँ पर word root की, और उसके बाद आपके पास यहाँ पर जो जरूरत पढ़ने वाली है वो है आपके पास suffix की तो यहाँ पर हमने आपको बताया तीन चीज़ इनी तीन चीज़ों से हम किसी भी एक compound का नाम रखते हैं अब वही बात है यह तो बता दिया कि हम इस तरह से नाम रखेंगे लेकिन यह होते क्या है वो तो बताईए तो चलो यार हम आपको फटा फट एक्स्प्लें करके बता देते हैं कि यह होते ही क्या है यह क्या क्या होते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे prefix functional groups की तो prefix functional group वही बा चलें आगे ओके अब मेरी वाद्यान से सुनिएगा यहां पर सारी चीज़ों को समझने से पहले हमें यह समझना पड़ेगा थोड़े से carbon के behavior को carbon long chain form कर सकता है दूसरे carbon के साथ या फिर दूसरे बहुत सारे element के साथ अपने जो wand होते हैं वो form कर लेते हैं तो यहां पर सबस carbon के number को represent करता है carbon के number को represent करता है मतलब यह है कि अगर किसी भी एक compound में करता है एक compound में कितने carbon है उसको बताएगा आपके पास word root अगर carbon आपके पास 1 होगा carbon आपके पास 2 होगा carbon आपके पास 3 होगा carbon आपके पास 4 होगा carbon आपके पास 5 होगा तो इसके कुछ particular नाम दिए गए सब्सक्राइब तो अगर कार्बन एक होगा तो उसमें हंड़र परसेंट आपको कहीं ना कई मित देखने को जरूर मिलेगा कार्बन अगर दो होंगे तो आपको ए टी एच देखने को मिलेगा इस देखने को कार्बन अगर थ्री होंगे तो पी आर वो पी प्रॉप देखने को जरूर मिलेगा आपको चार वी यू टी ब्यूट वैसे बट है बट पढ़ेंगे जब अब इस ट्याप के चीज़ा आपके आज आज आएंगे नेग्स आपके पास फंप कारवन ओंगे तब हम उसको क्या कहेंगे दक के नाम से जानेंगे तो कुछ इस तरह से आपके बस हमने वर्ड रूट को एक्स्प्लेन कर दिया अब बात आती सर यह जो prefix है वो और यह जो suffix है वो उसको भी तो एक बार आप हमें explain कीजिए करते हैं धीरे धीरे आपको हम सारी चीज़े को explain करते हैं बढ़ ध्यान रखेगा नोट्स साथ साथ में बनाते जाइएगा अगर यह basic नोमन कलीचर आता है तो अब तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है जो 12 के NCRT के बुक में नोमन कलीचर है जो नाम है compound से उनके नाम करन करना आप शुरू कर दीजे अगर आपको basic नोमन कलीचर कलास 10 और 11 का आता है तो 12 में जो नोमन के लेचर दिए गए हैं, उनको आप complete कर सकते हैं, पहले ही no problem, लेगिन जिसको कुछ भी नहीं आता हो, वो यहाँ से starting से अपने notes तयार करते चलें साथ-साथ में, चलिए, अब आगे एक चीज पता होना चाहिए, कि यह जो बिचारा carbon होता है, वो हमेशा चार bond form करता अगर नहीं, ऐसा कोई hard and fast rule नहीं है, एक के साथ एक, बाके के साथ एक किसी और के साथ तीन हो सकता है, एक के साथ दो, एक के साथ दो, या फिर चार अलग-अलग के साथ single bond जो है, वो form कर सकता है, क्यों क्योंकि इसके बाहर वाली साहर में, चार electron होते हैं, जिसे में cross represent कर र एक bond जो होता है, और यह जो है, वो structure ऐसे दिखाएगा, single bond यहां पर, single bond यहां पर, और फिर हमारे पास यहां जाता है, single bond यहां पर, समझ मां आगे इतनी बात, डन है, चलिए, अब हम आगे की बात करेंगा, तो छोटी चोटी चोटी चीजी आएंगे, अब कार्बन सिर्फ hydrogen के साथ नहीं, और भी किसी के साथ bond बना सकता है, लाइक oxygen आया, यहां से, टिकत oxygen के बाहर वाले cell में 6 electron होते हैं, इसको total 8 करने हैं, और इसके पास कितने होते हैं, आपके पास, 4 होते हैं, तो इसका 2 और 2 आपस में यह share कर लेते हैं, तो कितने होगे, इसके तो 8 पूरे चार दो छे, देखें, चार दो छे, और इधर से 8 होगे, इसके भी 8 होगे, इसके होगे, इसके होगे, तो इलेक्ट्रोन शेयर हो यहां, तो single bond यहां से, oxygen, फिर यहां पे single bond यहां से, single bond यहां से, oxygen, तो कुछ इस तरीके से आपके पास bond formation होता है, similarly, not only in carbon, hydrogen hydrogen आपस में combine कर सक होता है, तो HH के भीच में single bond बन जाता है, जिसको हम hydrogen gas कहते है, oxygen, oxygen आपस में बना सकते है, double bond, double bond, दो-दो इलेक्ट्रोन को share करके इस तरीके से, तो double bond बना लेंगे, ठीक है, nitrogen आपके पास 3-3 electron को share करता है, और वो अपने triple bond को अंजाम दे देता है, single bond, double bond, triple bond, तो कुछ इस कोविलेंट bond के नाम से जानते हैं, समझ मां आगे इतनी बात, done है, ठीक है, अब अगर हम आगे की बात करते हैं, तो चीजे बहुत ज्यादा आसान हो जाते हैं, यहाँ पर हम थोड़े से कुछ अलग compound के जो है, वो नाम देखेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे, alkane, ठीक है ताकि आप लोगों को एक अच्छी understanding मिल जाए, ताकि जब मैं prefix को समझाओ, suffix को समझाओ, तो और भी ज्यादा बेटर तरीके से आप लोगों को समझ में आ जाए, ओके, तो यहाँ पर आप चीजों को समझेगा बहुत ही अच्छे तरीके से, सबसे पहले अगर मैं alkane की बा कारवन कारवन की बीच में double bond और alkane का मतलब आप समझी गए होंगे, कारवन कारवन के बीच में triple bond जो है, वो बन सकता है, ठीक है, यहाँ पे यह जो अलक है, ठीक है ना, वो रिपरजेंट करता है number of carbon को, number of carbon को, जो word root होते थे थे ना, वो अलक यहाँ पे है, यहाँ पे भी अलक है, और यहाँ पे भी अलक है, तो यह जो अलक है, यहाँ पे वो रिपरजेंट करेगा कि number of carbon कितने है, उसके बाद यह जो एन है, वो रिपरजेंट करेंगे bond को, और यह जो चीज है, वो आईन है, वो रिपरजेंट करेंगे bond को, तो इसका मतलब यह है कि जहाँ पे ए कारवन कारवन के बीच में ट्रिपल बॉंड देखने को मिलेगा ठीक है अब बात आती है कि इसके सरा हम नोमन क्लीचर जो है वो किस तरीके से करेंगे तो इसका एक होता है जी एफ देखिए आपकी हो या नहों इसकी जी एफ है यहां पर जी एफ का मतलब वो नहीं है जो अच्ट यहां पर ऐल्कीन का होता हैं के चाहर के पास और का मतलब हुआ होन ले लेता हूं और हाइद्रोजन यहां पर ऐसे रखा यहां पर 2-2 ड्रकर 2 कित मैं 1975 आपक्र जब आपने यहां पर लेता हूं तो यहां पर रखना पड़ेगा कितने होगा आपके पास सिक्स नेक्स यहां पर कितने हो जाएंगे अगर आप पैटर्ण को नोटिस करें तो जब यह एक था तो हाइड्रोजन चार थे जब दो हुआ तो छे हुआ जब तीन कारबन लिए तो अर्टेसन डैसा आपके आएंगे मैं मोण जो और रोतिम प्रकिश की सब्सक्राइब अच्छाब और अध्यूर यहां गया डर्लात कि लिए तो अगर मैं चार ले लेता हूं तो चार दूनी आठ और दो दस कितना हो जाएगा दस उसी तरह से आगे मैं इसको कॉंटेनिव कर सकता हूं यहां पर आपको पैटर्न समझ में आ गया होगा यहीं से समझ में आ जाना चाहिए यहां पर N है तो N का यहां पर 2N हो तो डबल से 2 ज् चुछी टिन का डबल च्हिए और 2 ज्यादा मतलब अलकेन में हमीशा कारभन कारभन के बीच में अगर सिंगल पर और तो उसके में हमीशा क्या होंगे होका हँग के फिर दो ज्यादा अब अब अलकीन पर आते हम और हम अलकीन का ध्यान रखेगा सिंगल बॉन्ट जो एक कार्बन वाला फॉर्म नहीं होता है, यहां पे जो एक कार्बन वाला है, इसमें अलकीन जो है वो फॉर्म नहीं होता है, और यहां पे भी आपके पास एक कार्बन वाला अलकाइन जो फॉर्म नहीं होता है, क्यों नहीं होता है वो आपको हम समझाएंगे अभी, अभी हम धारेकली यहाँ पर 2-put करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, चलिए, यहाँ पर अगर मैं 2-put करता हूँ, तो यह आजाएगा, C2 यहाँ पर 2-put कर देता हूँ, तो H का हो गया 4, उस तरह से अगर मैं 3-put करता हूँ, तो H के जगा यहाँ आजाएगा, 3-2-6, फिर 4-put करूँग यहाँ पर 3-3-put कर लेंगे, 3-put करेंगे, तो कितना आ जाएगा, hydrogen का 4, फिर 4-put करूँगा, तो hydrogen का कितना आ जाएगा, 6, चीक है न, फिर 5-put करूँगा, तो hydrogen कितना आ जाएगा, 8, अब यहाँ पर इसको भी इस तरीके सा आगे continue कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पर मैं क्या समझाने कोशिश कर रहा हूँ, उसको समझेगा, जनरल फॉर्मूले के हिसाब से, कारवन कितने होंगे और hydrogen कितने होंगे, फिर इसके bond formation करके हम आपको अभी दिखाएंगे, ठीक है, इसमें आपके पास जितने कारवन थे, उससे double से 2 ज्यादा hydrogen थे, यहाँ पर जितने कारवन होंगे, उसके double से 2 कम, तो 2 का double 4, 4 में 2 कम 2 आगया, 3 का double 6 और 2 कम 4, 3 का double, sorry, 4 का double 8 और 2 कम 6, 5 का double 10 और 2 कम 8 हो गया आपके पास, समझेगा, इतनी है, तो यहाँ पर आपको जनरल फॉर्मूला देखते ही, आपको कहीं ना कहीं पता चल जाना चाहिए था कि कारवन कि जितने हैं, उसके double से 2 ज्यादा हाइडोजन होंगे, जितने कारवन होंगे, उसके double से 2 कम, आपके पस क्या होने वाले हैं, यहाँ पर हाइडोजन होने वाले, तो आपको अलकेन, अलकेन और अलकेन का एक जनरल फॉर्मूला समझ में आ गया होगा, उसमें कितने कारवन हो स जहें हैं वह चुछ को वह समझ में आ गया होगाम है थो जो एक आप एक अगया हूं वह यह समझेons तो हुआ हम क्रोंगर हैं आपकर बाद करना है fusion कि असे तरीकते ऐगाeni हैं तो ही रेजाने किに में एक carbon वाला भी बन जाता है क्योंकि हम किसे बान बनाना है single bond मनाना Companies. बना सकता है। Sanglb given hydrogen के साथ बना सकता है कर बना सकता ह। कर जाए, carbon नहीं है ठीक है, लेकिन hydrogen के साथ बना सकता है। वहीं पर जब नहीं वहां चलिए इसी का दूसरा वाला ले ली ते एक्जामपल, जब मैं कारवन दो लिया, तो हाइडोजन कितने हो जाएगा, डबल चे दो जाएगा, तो डबल करेंगा, तो फोर और दो जाएगा, तो आजएगा, जिक्स, अब यहाँ पे कारवन कितने है, दो है, तो इसका जब हम इ कारवन, कारवन, इनके बीच में हमीशा, सिंगल बॉंड, क्योंके हम किस की बात कर रहे, अलकें की बात कर रहे, ठीक है, अच्छा, हाइडोजन कितने है, दो हमने पहले ही बता दिया कि कारवन के Mexican किमें जो बॉंड होगें वो चार और जो मिनिममम बॉंड हो सकते वो भी चार ये ध्यानर रखेंगा ठीक है ना चार से जएदा बॉंड सम करेंगे नहीं चारसे कम बॉंड करेंगे तो हाइडोजन को आपको कुछ इस तरीके से लगाना है कि दोनों कारबन के चार-चार bond ही हूँ, ठीक है, hydrogen से जनरली हम यहाँ पर balance क्या करेंगे, तो इस carbon को देखिए, 1, 2, 3, 4, चार bond हो गया, फिर इस carbon को देखिए, 1, 2, 3, 4, यह वोला common bond की तरह काम कर रहे, दोनों के लिए काम करेंगा, ध्यान रखेंगा, तो यह होगे न, C2H6, क्या नाम होगे, नाम भी हमने आपको करवाया नहीं है, तो अभी ऐसे देख लिए, क्या होगे, C2H6, यह कुछ कहानी होगे, उसी तरह से मैं 3 भी बोल सकता हूँ, देख लिए, है न, यहाँ पर मैं क्या बोल दूँगा, तीन कार्बन ले सकता हूँ, तो C3 लेंगा, तो H कितना लेना पड़ेगा, मेरेको 8 लेना पड़ेगा, बोल यह हाँ या न, है न, C3 लेंगा, तो मेरेको कितना लेना पड़ेगा, 8 लेना पड़ेगा, ठीक है, तो हाइड्रोजन 8 लेंगे भाया, कुछ इस तरीके सा आप balance करेंगे अब आप यहाँ पे notice कर सकते हैं आप यहाँ पे इसको notice कर सकते हैं कि हो क्या रहा है यहाँ पे simple सी बात है यार यहाँ पे हर एक carbon के carbon बना दिये मैंने और कुछ नहीं करें इस वाले को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ CH4 of course फिर single bond है C और hydrogen कितने तीन है अब उसी तरह से जब मैं अगर इसको represent करना शुरू करता हूँ तो कुछ ऐसे लिख सकता हूँ CH3 C hydrogen कितने तीन है बीच में जितने भी आते हैं उसमें hydrogen लगते हैं कब जब single bond के साथ connected रहते हैं और यहाँ पर आपके पस last में starting सबसे पहले आप यह देखोगा कि prefix क्या है अभी हम आपको और हमारे से बता है के आपके पास रूट से स्ताट लोगा अबास तो आपके नामनकें करेंगे तो वापीस थोड़ा सा हैंपे आए और आमको बता भादे इसक जो सफिक्स होता है। मैं हम यहाँ पर क्या बताना है कि सफिक्स में क्या लगाये जाएगा तो जब इसका फिक्स होने वाला है आपके पास वो हो जाएगा A-N-E, ठीक है, दूसरा अलकीन का जो suffix होने वाला है वो हो जाएगा, A, सुरे, ये कहाँ सा आगे है E-N-E लास्ट के जो थ्री लेटर है न, वही वाले और इसका suffix क्या हो जाएगा आपके पास Y-N-E, आइन समझ माहा गए इतनी बात, तो Y-N-E, आइन Y-N-E, आइन Y-N-E, आइन, समझ माहा गए इतनी बात, चलें आगे ओके, तो आप यहाँ पर हम बात करेंगे अब आपको पता हो ना चीए, एन का मतलब हो क्या हो गया कार्वन के बीच में सिंगल बोन, ठीक है, चलिए अगर मैं इसकी नोमन के लेचर करूँगा, तो प्रिफिक्स तो इसमें कुछ है ही नहीं, समझ लीजे, प्रिफिक्स अभी फिलाल कुछ हमने आपको पढ़ाए नहीं, तो है ही नहीं तो हम डिरेक्ली वर्ड रूट से शुरू करेंगा और वर्ड रूट का कहना है भाईया, इसमें कितने कारवन हैं, खतम बाद, इसमें कितने कारवन हैं, तो इसमें मुझे एक कारवन दीख रहा है, और हमने आपको नाम लिखना सिखा दिया, कि जब एक कारवन होगा, तो उसके इसमें उसको क्या बोलेंगे, मिथ बोलेंगे क्या बोलेंगे मित बोलेंगे उसके बाद हमें सफिक्स लगाना होता है तो एन इन आई जो होता है सिंगल बॉन डबल बॉन ट्रेपल बॉन वह हमें सफिक्स की तरीके से काम करता है तो उसको लास्ट में लिखेंगे लिखेंगे सफिक्स तो कारवन कारवन के बीच में देख दो carbon है तो हम eth लगा देंगे, prefix के बारे में आपको कुछ बताया यह नहीं है, ठीक है, और carbon, carbon के बज़े में single bond है, तो ane लगा देंगे, an, तो इसका नाम हो जाएगा, ethane, क्या नाम हो जाएगा इसका, ethane, समझ में आ गई इतनी बात, done है, चलिए, इसका नाम में बता सकता तीन carbon के लिए क्या बोल दूगा, मैं prop और single bond सारे तो क्या आजाएंगे, an, propane, ठीक है, क्या मैं चार carbon का कुछ बना सकता हूँ, जिस तरह से यह लिखा है, वैसे मैं ऐसे directly लिख दो, CS3 फिर आजएगा, CS2 फिर आजएगा, CS2 फिर आजएगा, CS3, आप बनाईएगा, तब आपको कुछ ऐसे ही नजारे देखने को मिलेंगे, समझ महा आ गई इतनी बात, ऐसे ही नजारे मिलेंगे, जब इस तरह के से structure खोल कर बनाएगे, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, but, चार कारवन के लिए, single single bond के लिए in, तो क्या नाम हो गया इसका, butane, क्या नाम हो गया इस पेंटेन बना सकते हैं, क्या आप हेकजीन बना सकते हैं, क्या आप हेपटेन बना सकते हैं, क्या आप अक्टेन बना सकते हैं, क्या आप नोनेन बना सकते हैं, क्या आप डेकेन बना सकते हैं, हाँ सर, हम तो बना सकते हैं, क्योंकि हम अब intelligent हो गए, तो आगे आए यार, और हम बात कर लेते हैं, इसी तरह से हम Alkyne की, तो ये भी कुछ अलग कहानी नहीं होगी, अब यहाँ पर हम इसमें बात कर लेते हैं, गयर Alkyne में एक कारवन वाला form क्यों नहीं करता है एक कारवन वाली जो कहानी थी वो क्यों नहीं बनता है, तो देखिए कारवन कारवन के बीच में डबल बॉन होना जरूरी है तो एक कारवन के बीच में डबल बॉन कैसे बनेगा नहीं बनेगा इसलिए अलकीन का जो मेंबर होते हैं पहला मेंबर वोला नहीं बनाता है और अलकाइन के साथ भी सेम रिजने क्योंकि हमें double bond or triple bond चाहिए carbon carbon के वीच में चाहिए दो carbon तो है नहीं तो एक अकेला carbon double bond या फिर triple bond नहीं बनाएगा ध्यान रखेगा single bond वो hydrogen के साथ जोड़ लेता है ठीक है ओके अब यहां पर alkyne की बात करते हैं तो carbon carbon के वीच में double bond होना चाहिए तो minimum 2 से start करेंगा तो carbon carbon के वीच में double bond balance करोगे तो इस carbon के कितने bond है दो है तो एक hydrogen और hydrogen और hydrogen से आपको bond को balance करना रहता है चार हो गए यहां पे भी से मुसी तरह से hydrogen hydrogen कैसे भी उपर निचे लगा लिए उससे फर्क नहीं पड़ेगा तो यह जो चीज है उसका काम नाम क्या हो जाएगा दो carbon के लिए एथ दो carbon के लिए क्या नाम हो जाएगा एथ उसके बाद carbon के लिए हम कैसे करेंगे तो मेरे पास यहां पर थोड़ा सा ट्विस्ट लाने वाला हूं बहुत ही अच्छे तरीके से समझेगा ठीक है एक बात बताईए एक दो तीन डॉस्ट आप यहां पर यहां पर भी है चलिए वह रूस बताऊंगा तब छाकर करवाओंगा अभी यह सिंगल वाले करवा देते हों अभी आप इतना समझ लिए कि डॉफ या तो पहले carbon पे लगए या तो लास्ट वाले carbon पे लगए अभी मैं सिर्फ और सिर्फ एक वीडियो में करने वाले या फिर हो सकता है अगर ज़्यादा लंबी वीडियो तो 10 और 11 वाले को एक साथ रखेंगे फिर आम 12 वाले पर आज आए चलिए तो हमारे पस यहां पर एक दो तीन और एक यह क्या होगे हमारे पास चार होगे ठीक है इतनी बास चलिए अब यहां पर बढ़ी छोड़ी सी चीजे देखेगा चार कारवन या तो आपको डबल बॉंड जो हो पहले कारवन पर लखना है या फिर आप लास्ट कारवन पर रखना इस बात का दियान पड़र सकते रही हैं हमें किसी भी तरह की कोई ग्म नहीं होगी चलिए इसको कमलेश करके इस तरह से लिखेंगे में लगाएंगे पिर ah सिगल बोर्ड लिखेंगे पिर उसको क्या लिखेंगे तो इस वाले मिलें इतना कुछ लगने गटिता यंस तरीके से और भी जादा हम आगे की बात है फिलाल आप इतना लिए क Ole लिख लीजेगा इसको क्या लिखेंगे हम सी एच टू फिर डबल वांड फिर से क्या जाएगा सी एच टू यहाँ पे मैं क्या लिख आपको लिखने पड़ेंगे ठीक है तुमिद करतों अभी तक की चीजे त्यार बहुत ही किलेरली समझ में आ जाना चाहिए अब हम आगे की बात करते हैं धीरे धीरे आपका जो लेवल है वो अप होगा अभी मैं 10th क्लास में ही अभी मैं आगे नहीं गया हूँ और क्योंकि मैंने अभी तक आप लोगों को अलकीन करवा दिया और अब मैं आप लोगों को करवाने वाला हूँ अलकाइन ठीक है अब मैं आप लोगों इसको चाहिए होगा, एक hydrogen इसको चाहिए होगा, है ना, क्योंकि carbon के चार bond होने चाहिए, तीन पहले से एक लगा दिया, तीन पहले से एक लगा दिया, ठीक है, तो इसका formula बन जाएगा CH, triple bond CH, तो नाम क्या हो जाएगा, दो carbon के लिए या तो आप लास्ट वाले carbon पर लगाएंगे, तो ठीक उसी तरह से आप तीन carbon का जब आप बनाएंगे तब भी आप triple bond या तो पहले वाले पर लगाएंगे या तो लास्ट वाले पर बाकि सब के पास क्या लगाएंगे आप सिंगल सिंगल bond ही रहेगा, ठीक है, यहां पर एक लगेगा, इसके पास लगेगा ही नहीं, ध्यान रखेगा hydrogen, दिमाग लगा के भई, carbon के चार bond से ज़्याद मत कर दीजेगा, बहुत बार देखा हैं मैंने students को करते हुए, तो यह बन जाएगा आपके पास CH, फिर यह क्या हो जाएगा, triple bond, फिर यह हो जाएगा C, और यह सिंगल bond, यह हो जाएगा, आपके पास CH3, ठीक है, आप इसका नाम करेंगे, तो क्या हो जा सकते हैं, तो हाँ सर हम बना सकते हैं, तो बना लिजेगा इसको, चलिए अब हम आगे बढ़ जाते हैं, और आपको थोड़ा सा introduction करवा देते हैं, किसे, बताए किसे, yes, हम आपको introduction करवा देते हैं, prefix functional group से, ठीक है, prefix functional group से हम आपको introduction करवा देते हैं, prefix functional group, अच्छा, functional group अगर है तो prefix functional group को पढ़ने से पहले हम एक simple पहले functional group पढ़ लेते हैं क्योंकि आपको idea होगा कि functional group क्या होते हैं तभी तो उसको पढ़ने में मजाएगा ना चलिए तो functional group के हम बात करते हैं देखे functional group होता क्या है वो बता देते हैं आपको functional group या तो single atom होगा या फिर group of atom होगा एक single atom होगा या फिर पूरा का पूरा group of atom होगा या तो यह हो सकता है या तो यह पूरा हो सकता है ठेक है है ना which replaces which replaces a hydrogen atom from a compound from a compound and substitute sub substitute itself and and directly लिख देता हूँ changes its physical physical and chemical अब इसको इतना complicated तरीके से नहीं समझे ना, सिंपल सा कहानी बताता हूँ, उसको समझे फिर यह वाली लाइन हम पढ़ेंगे जैसे कारवन था, इसमें चार हाइड्रोजन थे तो हमने इसको मिथेन का नाम दिया था, अब हम कहते हैं इसको यहां से हटा दीजे, यहां से इ लगा देंगे, मान लेजिए हमने कुछ भी एकस लगा दिया, हमने यहां पर कुछ भी एकस लगा दिया, और इसी एकस कॉम कहेंगे functional group, इसी एकस कॉम कहेंगे functional group, इसका मतलब यह है कि, अलकेन, या फिर अलकाइन में से एक हाइड्रोजन को हटाएंगे, समझेगा, एक प्रोड़क्ट मिलेगा बरन करने पर तो आपको क्या मिलता था तो वह ठीक है लेकिन अगर हमने एक्स लगा दिया थो सकता है आपको प्रोडक्ट मिलेगा बरन करने ने क्या मunda था देता है कौं क्न ट्रीशनल गृप जब अटैच हो जाता है समझ महाँ घंशने कर देता है उसके फिसिकाल और का 对 प्रोपटीज आप मैं आप लोगों को लेकर आतों प्रिफिक्स पंशनल गृुप पिए या ना ठीक है prefix functional group पर प्रिफिक्स फंचनल ग्रुप्स पर वैसे तो हमारे पास बहुत है prefix functional groups हमारे पास बहुत है लेकर अभी 10th class के लेवल पर बेसिक लेवल पर जो सिखा रहा हूं उस पर अगर आप सीखेंगे तो हमारे पास अभी फिलाल समझ लिए सिर्फ हैलोजन है ठीक है अब यह group 17 क्या होते हैं तो यह चीज पता होना ची आप लोगों को कि group 17 जो elements होते हैं वो actual में होते हैं कि एक बर मैं check कर लेता हूँ सायद मेरे पास periodic table जो है वो पड़ा होगा तो वहां से group 17 जो है आपको मैं दिखा दूँगा ठीक है एक बर खुल जाए फटा-फट जल्दी से एगा खुला या नहीं खुल रहा है ठीक है प्रोडिक टेबल आजो प्रोडिक टेबल यह रहा मेरे पास इस त्षीक है मेरे पास तो यहां पर ग्रूब 17 बताता हूं कैसे रहता है यह जो चीज ये जो चीज जो चीज वो group इसको फिर लिखने वाले पर कर लेता हूं ठीक है उसके बाद इसमें लाता हूं और फिर इसमें लाता हूं अच्छा फिर वापीस उसमें आ जा रहा है कोई बात ने देख लिए यह गुरूप वन होता है यह आपके पास एटीन तो यह वाला जो गुरूप है यह वाला इसको गुरूप 17 कहते है फिर कल बारिस आई कैसे याद रखेंगे आप फिर कल बारिस आई इससे नीचे वाले पढ़ने की जुरूत नहीं है बट इतना सब्सक्राइब लिए फिर कल बारिस आई बस यह आपको चार याद रखेंगे जिनकों क्या कहते हैं है है लोगन के नाम से जानते हैं और है लोगन को हम जनरली क्यात आप की पास प्रौ रहता आपके पास धूरो प्रोर नाम क्या रहता आप prepared क्लो रखेंगे सबखने के लिए अब भी यह वह सब पर कैसे करेंगे वो बताते तो जैसे मेरे पास carbon था इसमें चार hydrogen थे एक hydrogen यहां वाले को हटा दिया और उसके जहें मैंने लिए कि फ्लोरो लगा दिया तो सबसे पहले जब और अगर सबसे पहले होती है तो मतलब यह जो फ्लोरीन लगाए उसकी :「 पहले होगी आघर उसके पहले होती है तो हंडेट पर से अई कि यह प्लोरों पहले लिखना पड़े गा उसके बाद यहां पे क्या लिखना पड़ेगा लगा दूँगा एं इन सब में से एक तो हंड्ड़ परसेंट आएगा ही आएगा इस बात को ध्यान रखना है एन इन आइन में से हमेशा आपको लगाना ही पड़ेगा उसमें आपको कोई छूट नहीं मिलने वाली है थेक है नहीं दिने बात उसमें आपको कुछ भी छूट नहीं मिलने वाली है तो यहां पर आपने देख लिया फ्लोरो मिथेन नाम हो गया ठीक है उसी तरह से आप नेक्स्ट बना सकते हैं कुछ इस तरीके से सी एक्ट्री सीएच टू बियार यह एक्ट्वल में है क्या यह यह चीज़ है इथेन था एक हाइड्रोजन को हटाया औ लिका और तो तो तेरो agzone प्रिफिक्स का नाम करेंगे तो लग दो कारव फिर लगा देंगे तो ब्रोम इथेन जो इसका नाम निकल कर आ जाएगा थाये क करेंगे यहां पर पहले पर रखेंगे यहां पर लिख दिया मान लिजे कि क्लोरीन अब चीजों को मैं यहां तो मैं लास्ट वाले कारवन में लगा रहा हूं या तो मैं उसको मैं यहां पर स्टार्टिंग वाले कारवन में लगाता हूं यहां पर मैं बीच में कहीं पर भी क्लोरीन बतलब प्रिफिक्स वाले ग्रूप को एड़ नहीं कर रहा हूं क्योंकि उसके नोमन के लिए से नम्बरिंग वाइज होती है अलग से बताऊंगा अभी मैं थोड़ी देर में बताने वालों तो अभी के लिए आपको सिरफ इतनी सी बात समझनी है कि हमारे पास क्लोरीन है ठेक है बहुत अची बात है क्लोरीन है पहले कारवन पर हैं तो सिंपल क्लोरीन प्रिफिक्स आगे तो उसका नाम हम क्लूरो कर देंगे उसके बाद एक दो तीन चार पांच कारवन है तो उसके लिए पैंट लिए और क्योंकि सिंगल बॉंड रटो आफ को सम एन लगाने वाले तो इसका नाम हो अभी के लिए आपको सिर्फ और सिरफ इतना समझना है कि जितने भी डबल वॉन या फिर प्रिफिक्स वाले अभी जो फिलोरिन, क्लोरिन, बुरॉमिन, आयोडिन बताया उसको आप या तो पहले कारवन पे लखेंगे या तो आप लास्ट कारवन पे रखेंगे और प्रिफि इंट्रोडक्शन करवाने के लिए तो आए अब हम कुछ सब्फिक्स फंशनल गुरॉप्स जो है आपके पास उसको फटाफट जो है डिसकस कर लेते हैं सब्फिक्स फंशनल गुरॉप्स तो पहले जो स्टार्टिंग चोटे-चोटे चार है वो बता देता हूं पहले आप हम आपके पास कर्मीथें था तो कुछ इस तरह की काने थी यहां से हेवाज्व बना दिया तो इसका नाम क्या हो जाएगा वो बता देता हम इसका जो सफिक्स फिक्स जो मैं लिखा जाता है वो यहael सफिक्स पलीग्षा जाता है अब समझेगा इसका नाम करन कैसे होगा स्भीक्स से नाम स्टार्ट करेंगे इसका नां कि लिए सिंगल गए लगाएंगे लेकिन साथ में आपको एक चीज़का दियान लगाना सिरफ बलसदेना क्यों क्योंकि यहां पर एलकॉल का लिखेंगा ना तो यहां पर दोनोंny और यहां पर रहे गाट को साथ में यहां पर रहे तो इससे ही रहेगा जाएंगे तो इसको तोड़ देंगा तैसे रहेगा तेन कि नहीं करना है दो ही रखना है तो इसको आप बनाएंगे में यहां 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 यहीं पर देखने को मिलेगा इसका नाम क्या हो जाएगा दों कर्वन की वज़े से इथ फिर सिंगल पॉंड इन फिर ओल अथे नोल और generally पढ़ेंगे तो आपको सम्मझमा को लगांगा यह सारी चीजिए आपको क्या आपके बास दूसरा सफिख सफन्सेनल गूरोप जो आ जाता है वह आपके पास ऐल्डी हाइड है इतनी बाद क्या नाम में इसका ऐल्डी हाईड अच्छा उल्डी हाइड का जो आपके पास सिंपली रहता है वो सिंगल वन्करवंस होता है का रहा में होता ह्कार बनाने कार्बंग इसका स्ट्रक्चर पासिक alan के जिएगा औ्क सिंगल हो गॉटर है और्व फबल्गत उननक साथ कांते इसको एधर उदर भी करके लिख सकतें लैक दिस कारबन सिंगल बॉंड यह रहा है उपर लगा दिए डबल बॉन और ऑट यह एक ही बात है या फिर आप ऐसी लिखकी एसे लिखकी बात है जब 100% ऐसी लिखेंगे, जब short में ऐसी लिखेंगे, CHO लिखेंगे, तो actual में CHO हो गया, इदार आप या तो hydrogen या तो carbon, दौनों से attach कर सकते हैं, जब hydrogen से attach करेंगे, जिसमें एक ही carbon होगा, तो एक carbon की वज़े से myth, single bond की वज़े से an हो गया, और इसका जो suffix होता है, उसी तरह से आप क्या कर सकते हैं, उपर जाना, उसी तरह से आप दो carbon का लगा सकते हैं, CHO ले लिए, इदार आप या carbon लगा दिया, और इसमें ऑफकोस CS3 लगेगा, ना, bond को balance करने के लिए, तो इसका नाम क्या हो जागा, दो carbon के लिए, इथ, single bond in, और लास्ट में लगा देंगा, क्या नाम हो जाएगा, इसका इथे, नॉल, समझ में आरी बात, डान ना, इथे, नॉल, प्रोपे, नॉल, स्वरी, इथे, नॉल कहा रहा हो, इथे, नॉल, लास्ट में क्या लगता है, लास्ट में लगता है, किसके लिए, इसके सफिक्स के लिए, तो इथे, नॉल बनाएगा, ये मिथे, नॉल बना दिया, ये क्या बना दिया, आपके बस इथे, नॉल बना दिया, वैसे प्रोपे, नॉल बन जाएगा, ब्यूटे, नॉल बन जाएगा, स्वाइब अगई थेक है चलिए तीसरा हम आजाते हैं आपके पास किटॉन के पास फोद्धाश कोफा सब्सक्राइब आपके थे दिखाता है कारवन के उप्पर डबल बॉन्ड के साथ आक्सिजिन अटेज्ट रहें गे इधर सिंगल बॉंड इधर सिंगल और इसमें फिक्स है कि यह दोनों हमेशा कार्बन से ही अटेच होंगे मतलब इसमें हाइडोजन नहीं लगेंगे अटेच होंगे ध्यान रखना इस बात को बहुत ही प्यार से अब कार्बन से अटेच होंगे तो मिनिमम जो आपके बस किटोन स्टार्ट होता है वो ती आपके पास ओन एवन तो इसका नाम हो जाएगा तीन के लिए प्रॉप लगा देंगे और सिंगल बॉंड के लिए लगा देंगे और लास्ट में लिख देंगे ओनी प्रोपे नौन या फिर इसको प्रोपेन टून भी कहते हैं क्योंकि हमेशा यह दो नमबर पर देखने को मिलेगा सिंपल अकेला फैमिली उताथ प्रोपे नौन जो हम इसको बना देते अभी एक बेसिक आइडिया दे रहा हूं आगे इसको हम डिटेल में रूल के साथ वापिस पढ़ने वाले हैं प्रोपे नौन के बाद आपके पास आजाता है इसका ब्यूते नौन बनाएंगे पेंटियोन बनाएंगे और कोई बात नहीं होगी ठीक है सब में आप नम्बरिंग बाद में बता दूंगा आप समझ लिजे नेक्स्ट आपके पास चार नमबर में जिसका नाम है कार्बॉक्सिलिक एसीड कार्बॉक्सिलिक एसीड की क्या कहानी है तो इसका रहता है सी ओ इसमें दो चीज मिला हुआ रहता है यह सिंगल उदर या तो हाइडोजन या तो कार्बन से अटाइच होंगे और यह तो डेबल बॉंड ऑक्सिजन के साथ और और वेच ग्रूप साथ में रहता है मतलब एक के टॉन और एलकोहल वाला जो कहानीन साथ में रहते हैं यह तो आपके यही चीज से अट्याइच होते हैं तो इसकाना माब के लिए मिठ सिंगल वान के लिए और इससे लिए दो कारबन के लिए इंट हो जाएगा तो आपके दिने बात और अजीन य। तो CH3 अटेच करना पड़ेगा है ना क्योंकि इस कारवन के वैलिंसिंग भी तो देखने पड़ेगे तो दो कारवन के लिए इत हो जाएगा सिंगल बॉंड एन और लास्ट में ओएक एसिड क्योंकि कार्वोक्सिली कैसिड है सी वो एच वाला गुरूप है इसमें कारवन काउंट होता है फंसनल गुरूप का ध्यान रखना है ऐसे आप प्रोपे नौइक एसिड है ना और किसका ब्यूते नौइक एसिड पेंटे नौ कर दिया गया है तो अभी हम करवा देते हैं मतलब कहीं न कहीं जब हम ट्वेल्ट का हैलो और हैलो और इंस पढ़ेंगे उससे पहले जितनी भी चीजों की जरूरत हमें पढ़ सकती है वह हम आपको इसी वीडियो में कंप्लीट करवा देते हैं ठीक अब हम आपको लेकर चल करते हैं और यहां पर हम देख लिते हैं सबसे पहले किस टाइब के कंपाउंड को देखेंगे पहले सिंपल और चेन वाले देख लिए ठीक है उसकी लिए आपको एक चीज़ पता होना चीजिए जैसे कि हमार पास यह सीच पूर है तो इसका नाम क्या मित थेन नाम राइट यह चीज़ तो आपको पता चल गया होगा अगर मैं इसमें से एक हाइड्रोजन हटा दूं और यह सिंगल बॉन लगा दूं जो कि किसी भी फंशनल गूर्प के साथ अटेच हो सकता है अब हमने अटेच नहीं करा है फंशनल गूर्प बस यह अटेच हो सकता है तो इस वाल नहीं किसी फंशनल गूर्प के साथ अटेच हो सकता है तो अब यह जो चीज़ होगा इसका नाम क्या हो जाएगा इथाइल हो जाएगा तो मिधाइल आपको समझ में आ गया सिमिलरली आपके पास सीएस थ्री सीएस टू सीएस टू तीन कार्बन वाले ले लिए और लास्ट नहीं किसे फंशनल गूर्प सकता है तो इसका नाम क्या हो जाएगा आपके पास प्रोपाइल हो जाएगा तो क्या आप इस तरह के से ब्यूटाइल पेंटाइल हेग्जाइल को समझ गए होंगे नॉर्मल सी बात है चलिए तो यह अभी काम आएंगे यह क्या होंगे अभी क काम आएंगे चलिए तो इसको हम काम में लेकर आते हैं तो सबसे पहले जब हम नॉमन के लिजर करने जाएंगा तो इसमें आपको कुछ इस तरह के नजारे देखने के मिलेंगे लाइक लिए लिखेंगे और सिंगल बात है लेकिन अब क्या करोगे जब हम यहां पे आप के सामने ch3 जो है वो लगा देंगे तब क्या करोगे जब हम इसी में ही यहां पे आपके पास ch2 और 7 में cht3 लगा देंगे जिदर से bond खाली रहता है उधर से attach होता है इस तरह से हमने आपके सामने लाकर रख दिया है अब बात आती है है यहां पर यह की हम नोमन के लिचर का क्या करें सर है ना हम नोमन के लिचर का क्या करें आप इसकी इसका जो नाम करन होगा एक और एड कर देते हैं अब जो हमारा किस तरीके से और में तो बहुत आच्हेत तरीके से बड़े ही ध्यान से और समझना चलो इसको थोड़ा सा कुछ छोटा ऑपर करा जाए और यहाँ पर नौ 얼마 कि लिए अगर idea दिया जाएगा ना तो उसमें सबसे पहला जो rule आता है उसमें रहता है choose longest chain choose longest chain तो सबसे पहला होता है कि longest chain आपको choose करना रहता है दूसरा जो rule होता है वो रहता है numbering करने का तो किसका कैसे numbering करना रहेगा वो चीज़ बता देंगे numbering longest chain को जो longest chain होता है उसके हम क्या करते है numbering कर देते है ठीक है तिसरा जो होता है उसके बाद होते है name जो होते है वो हमेशा alphabetical पहले लिख दिजिए name prefix सबसे पहले prefix के निम करेंगे with alphabetical order with alphabetical order ठीक है न उसके बाद आपको पता यह prefix के नाम के बाद क्या आ जाएगा then word root word root and suffix वो तो इसी मैं समझ लीजिए add हो जाएगा यह वोलो कोई नया point नहीं है पहले prefix के naming करते हैं no problem उसके बाद word root और उसके बाद case का naming करते हैं suffix के naming करते हैं और suffix के naming होते ही यह जो चीज है वो आपके पास खतम हो जाएगा लेकिन ठेक है यह तो एक short में आपको मैंने बता दिया कि तीन स्टेप में हम नॉमन की रेचर को complete कर देंगे लेकिन इसके बीच में छोटे चोटे और भी एक आधिर रूल्स आएंगे जिसको हम यहाँ पर आपके साथ explain करेंगे जब आपको साथ में एक्जामपल लेंगे तब ही जाकर आपको ज्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा अब आता है हमारे पस यह एक compound है एक सिद्धा साथ सा compound नहीं है यह आपके पस branch वाले हैं और branch वाले केस में सबसे पहला चूज करना होता है longest chain तो जैसे मैं longest chain देखता हूं इसमें तो मुझे पता चलता है कि यह वाला है हाँ हो सकता है आपको कोई और लगे है ना मैं आपको समझाता हूं कौन सा लगेगा देखे इसमें सबसे ज्यादा कार्बन किसमें उसी को longest chain कहें एक दो तीन चार पांच छे ठीक है दूसरी बार समझेगा एक दो तीन चार पांच छे तो आप यह भी चीन चूज कर सकते है यहां से यहां से यहां पर आए फिर यहां से ऐसे और ऐसे गये देखे सीन का मतला ये नहीं कि बिल्कुल स्ट्रेट ही जाना चाहिए longest chain का मतलब यह है कि अगर आपने एक बार रखके शुरू कर दिया तो आपका पैन उठना नहीं चाहिए चाहिए आप टेड़ा मेड़ा कैसे बीजा सकते हो तो आप यहां से ऐसे आकर ऐसे करके यहां तक पहुंचा सकते हो जो कि 6 कारबन होंगे तो देखे आपकी मर्जी आप यह वाला चेंड चूज किए या फिर ऐसे जाकर यह वाला चेंड चूज किजिए वो आपकी मर्जी होती है समझ में आगे इतनी बात डन है ठीक है चलिए अब यहां पर चीजों को समझना है कि क्या काम होने वाला है यह सौट में हमने आपको तीन स्टेप बताई यह तीनों स्टेप एक बार लिख लिए फटाइब मुझे तो याद है आपको क्या करना है लिख लेना ठीक है लिख सचना में नंबर लिखते हैं अब जो ह्लिक लिखा जाता हहा वह लिखा जाता है दो क्योंकर तो एक प्रॉब्लम आपके मर्जी यहां पर रूल के हिसाब से चलना पढ़े गा जिस साईड से दौर बता दूं यह मारा Lige Chain उसके लावा हमारे पास ये बच चुका है हमारे पास ये बच चुका है यह जो बच जाते हैं उसको substitute कहते हैं या फिर हम इनको लोकेंट के नाम से जानते हैं क्या कहते हैं मिनको सबसे पहले आपने यहां पर देख लिया कि पेरेंट को भी है We वो रूल का कहना है कि आपको नुदर से करना है जिदर से लोकेंट से पास में आए तो लोकेंट्स आपको साफ सब दिख रहा है यह रहा है यह रहा है इधर से करेंगे तो दो नमबर पर आ जाएगा और इधर से करेंगे कितने नमबर पर जाएगा तिन नमबर पर तो लोकेंट्स इधर से दो नमबर पर आ रहा है तो हम नबर इधर से करेंगा इधर से तो एक नमबर का कारवन दो नमबर का क कुर्षी गता कर था तो फ। टीसरे में प्रफिक्स के नेविंग में बिन ед cualquier म準備 कर दो में लिए जब आपको यह वाली चीज़ें इसे मैं छोरी है मतला कि यह less ने और यह वी क्या आपके पास मिथाइल है एक इसी एक्जांपल से आपके पास बहुत थी अच्छे तरीके से यह से आपको खिलियर का लग जाएगा उसके बाद फिर दूसरा बताएंगे फिर उस्टे अगला बताएंगे फिर यहां पर इसे पहले कि नहीं करेंगे तो जो बी substitute होते हैं ना वो हमेशा prefix की तरीके से काम करता है चलिए आज आपको ये चीज किलियर करवा देते हैं main chain के अलावा main chain के अलावा ये जो जितने lokenes बच गए उसको हम prefix के नाम से जानते हैं main chain के अलावा जितने भी ये हमारे पास lokenes बच गए उनको हम prefix के नाम से जानेंगे और prefix के naming सबसे पहले होती है हम स्टार्टिंग से कहते वे आ रहे हैं आपको अब prefix के naming आपको पहले लिखना है लेकिन साथ में alphabetical order भी लिखना है और ये जो numbering किया है उसको साथ में indicate करते हुए भी लिखना है तो इतनी सारी चीजे है तो चली मैं आपको समझाता हूँ सबसे पहले ये देखिए एक number के बाद हम दो number पह दो number पह आपके आपके पास ये यह M से methyl है, तो यह दोना M से start होंगे, यह E से start होंगे. तो सबसे पहले हम उसको लिखेंगे जो alphabetical order में पहले आता हो. तो E पहले आता है ethyl, तो हम पहले इसको लिखेंगे. बड़ ध्यान रे, कितने नमबर पे हैं, साथ में वो भी indicate करके, यह तो एक, दो और एक, यह तीन, तो तीन नमबर में क्या हो जाएगा मेरे पास? पहला letter आपके पास क्या लिखना है? Capital. तो तीन नमबर पे आपको लिख देना है ethyl, तो इसका नाम क्या हो जाएगा फिलाल? 3 ethyl, ठीक है? तो इसका काम खतम हो गया, चलिए. अब इस वाले पे और इस वाले पे आते हैं, दो नमबर पे भी methyl है और चार नमबर पे भी methyl है, तो हम इसको ऐसे नहीं लिखेंगे, दो पे methyl और फिर 4 पे नहीं, नहीं, हम इसको यहां पे आपको hyphen लगाना है, छोटा सा, फिर यहां पे two और कॉमा लगा कर four लिख देना है कि दो-दोर पर और चार नमबर पर और फिर यह ішवदा अब चार नंबर घॉल कि आんなसरी ल्गा-देगा फेसे में तो दो है तो उसके लिए मैं यहां पर क्या लिखूंगा डाइ लिखूंगा उसके बाद था यह क्या नाम करन कर दिया है अब लोकेंट के अलावा जो आएंगे आपके पास लोकेंट के अलावा जो आपके पास आएंगे वो क्या बचा मेंचेंड बोले तो पेरिंट चेंड उसका नाम करन करना है तो अब इसका नाम क्या हो जाएगा च्रह कोई प्रॉब्लम भई तो उम्मिद करता हूं अभी तक की चीज़े कुछ तो यार पल्ले पढ़ा ही होगा अब हम और कोईशनों की प्रेक्टिस करेंगा ता आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा आए अगले कोईशन हम उठा लेते हैं सी एस थ्री यहां पर लगा दिया सी एच टू फिर लगा दिया सी एच तू फिर लगा दिया सी एच यहां पर लगा दिया सी एच यहां पर निचे में ऐसा कर देते हैं, निचे में लगा देते हैं, यहां पर CH2, CH3 और यहां पर फिर से CS2, CS2 और फिर से आपके पास CH3, कुछ इस तरीके से लगा दिया है, और भी लगा लेते हैं, यहां पर कुछ न कुछ, यहां पर ब्रोमिल लगा देते हैं, बताए किसी तरह की करन करेंगे तो बड़ी चोटी सी चीज रहें कि सबसे पहरें लॉंगे सिंट फिलहाल भी हमने कुछ ऐसा ही लिया हुआ देख लिए सबसे लंबा चीन यही बनेगा जिसमें ज्यादा नंबर ऑफ कारवन होंगे है ना उसके बाद नम्रिंग का काम होता है नम्रिंग हम उदर अब इसका अब इसका जाए नाम करने करेंगे तो किस तरफिस के नहीं सबसे पहले हो यह पिरफिक्स की कि मिससे पहले किसको लिखा जा तो तो यह क्लोरी ने सी से स्टार्ट होता है ब्रोमी ने बी से स्टार्ट होता है इसे स्टार्ट होता है तो बी से पहले वाला लिखेंगे तो तीन नंबर पर ऐसे लगोगे पहला लेटर कैपिटल तो ब्रोमो लिख दो गए बी आर के लिए बता रहा है तीन पर ब्रोमो फिर क् अंपके आपकी इतार आपकीमन य Sky यह क्या है मेगा सब्द सब्सक्राइल जी सब्सक्राइब ओप्लों अपके बेट के सब्सक्राइब एधा और मश्रीय प्रत smoked प्रॉब्लम, डेनने, ठेक है, अच्छा, ऐसा भी नहीं है, कि यह सिंपल ऐसा ही रख सकते हैं, यहाँ पर आपके पास यह double bond को भी include कर सकते हैं, कई जगा पे, ठेक है ना, तो चलिए एक आदे double bond वाले भी example हम देख लेते हैं, लाइक इस तरह से, CH3 ले लिया, C ले लिया, H ले लिया, double bond ले लिया, CH2 ले लिया, फिर CH, उपर में CH3 ले लिया, और CH3 ले लिया, चलिए हम इतना ही रखते हैं, ठेक हैं, अब यहाँ पर आपको एक main चीत समझ में आने वाला है, उसको बहुत ही प्यार से देखेगा, यहाँ पर हमारे पस double bond है, है ना, अब सबसे पहल सुनते हैं, तो आपको हसते-खेलते मिल जाएगा सिधा वाला, आपको क्या मिल गया, लॉंगे सिधा वाला मिल गया आपको, अब इसका क्या करना है, नॉमन के लिचर करने के लिए वही बात है, हम numbering करेंगे, numbering उदर से करेंगे, जिदर से लोकेंट सपास में आए, नहीं यहां पर रूल चेंज हो गया, दीरे-दीरे रूल आपको सारी चीज़े समझा देगी, अलग-अलग क्या रूल चेंज हुआ भईया, तो यहां पर देखा, डवल बॉंड आया है, अगर कुछ यह वाले तो प्रिफिक्स के काम करते हैं, कोई दिखत वाले बात नहीं, हैलो सारी नहीं चार पांच है, बस हो गया तो prefix वाले को पहले लिखा जाएगा तो सिद्धा 5 नबर पे. तो 5 नबर पे ने पते हैं पहले लेटर गाकरने लिखने तो सिद्धा नहां कि लिखना है इस इसलिए मिस्टारटिंग में Odds Two तो. कि अगर आप double bond या फिर triple bond को अगर आप लगाते हैं तो या तो पहले वाले पर लगाएंगे या तो last वाले पर लगाएंगे क्यों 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 कि वहां पर आता है पहले नंबर पर उधर से करोगा तो अधर से नंबरिंग होगी मैं आपको एक एक जम्पल दिखाता हूं कुछ इस तरह से मैंने बोला कि CH2 है फिर double bond है फिर CH एक दो तीन चर्कियों की double bond पास में आ रहा है इसका नाम करेंगा चार करेंगे और एक ही नंबर पर क्या डबल इसके साथ भी इसके साथ भी है इधर से अगर मैं कर रहो हो तो इसका पर इसका नाम आप वहां पर आपको बिउटीन बता रहें क्या नाम बता रहें इसका मैं लिखने की ज़रूरत नहीं होती है पोजिशन दिरती होता है लेजी लिखने की जरूरत नहीं होता है लिए इस neon बूट्च्रान लिखे एक्छाल डब भी ओडिन ही storing है यह या फिर ब्यूटी लिखें इकि यहाँ हैक्स चैकारवल की वज़ा से और दो नंबर पे पोजिशन लगाएंगे इन का मतला डबल मुट की पोजिशन क्या है वो भी आपको मैंसन करनी पड़ेगी बताइए किसी भी तरह की कोई भी प्रॉबलम यहां तक आप लोगों के समझ में आ गया होगा बड़ी ही छोटी-छो कर रहा हूं तो सौर्ट में चल रहा हूं ज्यादा आपको एक्जम्पल्स प्रैक्टिस नहीं करवा रहा हूं बट कहीं न कहीं रूज जो हो आपको मैं कवर करवाई दूंगा आपको साइकलो वाले आते हैं ध्यान से रखना पहले बॉन्ड लाइन स्ट्रॉक्चर समझ लि डिखान रहा टेड़ा-टेड़ा जिगज्ग लाइन बनानी होती और कुछ नहीं चार कर बंदे एक दो तीन चार हो गए ठीक है इसमें ना कारवन दिखाना होता है ना इसका मतलब यह कि यहां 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 और हैं और रहा हुद अपने बैलेंस और अपने आहां बैल से लिखन करी सिसे कारवन के बीच में डूसरी और तीसरी कारवन के बीच बावन्ट तो इसे लिखा और यह यह नाम क्या हो जाएगा ब्यूट और दो नमबर पही इंदर से नम्हों करें एक ही बात पड़ेगी ठीक है इतनी बात दन है तो यह कहानी होगे आपके बॉंड लाइन स्ट्रक्चर की चोटी-चोटी चीजी आपके सामने आगे चलके आएंगे अब साइकलो का देख लिए रिंग वाले जो आप लोगे होते हैं जैसे कि मैं ने यह बोल दिया तो इसका नाम क्या है यहां यह कार्बन यहां यह कार्बन यहां कुछ नहीं जब भी आपके रोगा तो उसके क्या यूज कर लेंगे साइकलो स्टाइव में क्या लगा देंगे साइकलो समझ मां आ इतनी बात क्या यह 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 इस प्रोपेन इसका नाम हो जाएगा ऐसे स्कौएर बना दूगा तो आपको पता हो नहींग है यहां कार्ब मैंने बना दिया इसका क्या नाम हो जाएगा साइकलो है ठीक है बस यह सारी चीज़े एक आदे जो है आपको अलग अलग जगह पे देखने को मिल सकते हैं यह साइकलो वाले कंपाउंड हो गए नेक्स्ट है आपके पास जो फंशनल गुरूप साते थे सफिक्स वाले एक तो वह वाला बताना है और उसके बाद हमें आपको कुछ रिंग वाले यह से रिंग से रिलेटेड वाले जो कोईशन है वह हमें आपको समझाना है तो सबसे पहले उसको समझने के लिए हमें आपको कुछ functional group से related कुछ कहानी बतानी पड़ेगी क्योंकि उसके बिना आपको वो समझ में नहीं आएंगे बहुत ही अच्छे तरीके से ठीक है ना तो कहां गया हुआ एक बार हम चेक कर लेते हैं फटा-फट यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं यह प्रेफरेंस ओडर फंचनल गुरूप का किस तरह से लिखेंगे पॉली फंचनल गुरूप देखिए अच्छा फंचनल गुरूप का नॉमन के लिखेंग नॉर्मल तो मैंने आपको कराई दिया है पहले एक और अच्छे से करा देता हूं कुछ अलग तरीक कैसे ठीक है लाइक दिस जैसे मैंने बोला कि CS3 हो गया CH हो गया उपर CS3 हो गया CH हो गया नीचे में CL हो गया और यहां पर सिधा मैंने लगा दिया अब यहां पर आप नोटीस करेंगे तो आपको मैंने यह वाला जो चीज है फंचनल गुरूप का मैंने करा रखा है अगर आपको पता हो तो यह क्या है एलकोहल होता है इसका सफिक्स आपको पता यह बनता ह आपको तो एक, दो, तीन, चार, ठीक है, नम्रिंग इधर से ही होगे, क्योंकि यहाँ पे अलकॉल पास में हालांकि यह भी पास में हो, उसका रूल में नहीं देख रहो हूँ, यहाँ इसका रूल देख रहो, ठीक है ना, अब इसका जब नुमून के लिचर करूँगा, एक नम्बर पर क्लोरो, उसके बाद क्या है, दो, नमबर पर मिथाइल, उसके बाद क्या है, एक, दो, तीन, चार, व्यूटेन, व्यूट और सिंगल बॉंड है तो एन, और लाश्ट में, अलकॉल के लिए क्ले लगाते थे, वह यह लिए यादकिजे, कुछ इस तरह के कहा हानी होती थे समझ मा गई तीनी बात ठेकन अब इसकी पोजीशन जो चेंज भी हो सकते इधर उधर हो सकते एक से ज़्यादा फंशनल गुरूप एक ही कंपाउंड में आपको दे दिया जा सकता है तो उसके लिए क्या करेंगे भई दो उसके लिए सिर्फ और डा अपको यद रहो और उसका जो है वह प्रेफरेंस यहाँ पर तो यहां प्यक्राइब कर लेता है यहां पर इतना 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 लेता हूं और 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 बड़ा हो सकता है तो इतने बड़े से देख लिए आपको वैसे पता ही चली जाएगा तो खेर अब फंशनल ग्रूप देखिए अचा एसा कोई हाड एंड फास्ट रूल नहीं है कि अगर कोई एक फंशनल ग्रूप है तो हमें से सफिक्स में एक्ट करेंगे सफिक्स भी हो सकता है डिपेंडिंग अपन प्रेफरेंस ओडर ऑफंशनल ग्रूप तो वह चीज़ हम आपको सम मिलेगा उसका मतलब की कौन में लिखा जाएगा और उसको छोड़ कर बाकी सारे अरा प्रेफिक्स के तरीके से काम करेंगे तो जितने भी फंशनल ग्रूप होंगे उसके दो नाम होगे एक प्रिफिक्स वाला नाम होगा और एक सफिक्स वाला नाम होगा मैं आपको समझाता हूं जैसे कार्वोक्सली का सिड को कैसे परचानते सी ओफ होता था याद किजिए और यह सिंगल बॉन्ट मैंने छोड़ दिया किसी आट आच होंगे किसी भी आर से अच्छा यारन क्या होता प्रॉप होता है अब अलकाईल क्या होते मित्या होgend्त है इंथाइल हो गया प्रोपाइल हो गया व्योटता यह सारे को अलकाईल करते कि यहां पर क्या जाएक-दियूर्प करपन करते हैं और теперь यहां पर यह क्निद लागा तो ethenoic acid बना दिया, यह छोटे-छोटे चीज़ यह आप लोगों के लिए, ठीक है ना, तो आपको एक चीज बता होनी चाहिए, यहाँ पे, कि वह या, हमारे पास इनके क्या representation होते हैं, क्या formula होते हैं, तो बताते जाता हूं, carboxylic acid का होता है, COOH, और of course यह R से attach होंगे, एक carbon से, दो carbon वाले स, तीन carbon से, और hydrogen से वह balanced होगे, किसी से भी attach हो सकता है, इसका मतलब fix नहीं है, कि कितने carbon से attach होंगे, यह कहने मतलब है, alkali group, है ना, आपके पास आता है, फिर ester आ जाता है, इसका आ जाता है, R, C, O, O, R-, यह आपके पास ester का formula है, मतलब यहाँ पे carbon का हो सकता है, R-, डेस लगा दिया, मतलब अलग carbon का हो सकता है, next है, acid halide, acid halide का होता है, आपके पास R, C, O, और साथ में आता है, यहाँ पे कोई X वाला group लगा देता है, वो लोगे, सर यह X क्या होता है, है ना, अब आप यहाँ पे वो लोगे, X क्या होता है, तो X जो है, है, आपके पास halogen, group 17 के elements, फिर कल बारिस आई, फ्लोरिन, क्लोरिन, ब्रोमिन, आयोडिन, वह न, बहुत ज्यादे इंपोर्टेंट आप लोगों के लिए, फिर यह आता है, हमारे पास amide, amide का होता है, R-C-O-N-H-2, यह R फिर चे वही carbon होंगे, अलग-अलग नमबर के, मै R-C-N आप लगा सकते हो, R-C-O-N-H-2, सब में ही लग जाएगा, हो तो खेर, ठीक है, न, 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 आपके बस LD-H, LD-H-O-N-H-2, और इधर से bond लग रहा होता है, किस के साथ लगता है, R-C-O-N-H-2, आपको दिख रहा है, समझ में आग इतनी बात, next है ketone, तो ketone का देख कर लिए ketone तक, फिर मैं आगे, इसको मिटा के यहीं पर साथ-साथ लिखती जाता हूं, ठीक है, न, साबका यह जो फॉर्मूला में लिख रहा हूं, सबका आपको लिखना है, यहां पर आप आपको लिख सकते हैं, कि इधर अला कारवन, इधर अला कारवन या फिर दोनों स समझा सको, ठीक है, न, चलिए, next ketone तक करवा दिया है, next आपके पास alcohol, तो alcohol का आपके पता है, यह simple, OH होता है, और यह attach किसे हो सकता है, बहुत सारी number of carbon से, next है, दाइवोनिल, तो दाइवोनिल का R होता है, S के साथ H लग रहा होता है, बस, ठीक है न, S होता है, और R से लगा carbon क्योंकि अलग-अलग compound में बनाना होता है, अरे इंस मतला साइगलो compound होता है, बेंजीन वाला, जस्ट अभी हम इसके बाद आपको बताने वाले, तो इसकी टेंसन थोड़ी देर के लिए इसकी टेंसन न, छोड़ दीजे, यह वाला थोड़ी देर के लिए छोड़ देजे, बेंजन वाली कहानी हम आपको बताएंगे, नेक्स्ट है, अलकेन, अलकाइन, और फिर, अलकेन, फिर, अलकेन, अलकेन, और अलकेन में से, अलकेन को, डबल बॉन वाले को सबसे ज़्यादा फिर, यह तीनों हमने अब भी करवाया है थोड़ी दिर पहले, समझ रहे हो इसी वीडियो में नेक्स्ट एथर है ना इथर का होता है और ओर डेस सिद्धा इधर अला कार्बन हो सकते उधर और अरा कार्बन या फिर कम ज्यादा भी हो सकते हैं सेम भी हो सकते नेक्स्ट अलकायल यह आपके पास एक्स वाली ग्रूप होती है मतलब फ्ल्वरीन घ्रोऔर मेन उसको अरिक लिख कर दें किसमाइल का लीवात नहीं है तो हम ने आपको साथ में फॉर्मूले भी बता दिये और अब बार इये इनके साथ में आपको यह समझने की कि इनके क्या prefix, क्या suffix के जो name है वो हम generally use करेंगे वो आपको थोड़ा सा रटा मारने की जरूरत पढ़ सकती है और पढ़ेगी भी और आपको रटा मारना भी पढ़ेगा ही पढ़ेगा और कोई option भी नहीं इसके पीछे हाँ, आप अगर बहुत सारी questions की practice करेंगे तो आपने आप आजाएगा धीरे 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 आपको याद हो जाएगे आपको फिर रटा मारने की उतना लगेगा है नहीं कि आपने रटा मार रखा ज़्यादा ज़्यादा tension नहीं लेने पड़ेगा फिर तो questions की practice बनता है इसके उपर तो यह इनके prefix के नहीं मतलब यह वाले अगर आएंगे कहीं पे भी तो उसके prefix में यह वाला नाम लिखेंगे और suffix में यह वाला नाम लिखेंगे यहाँ पर आपके सामने साफ साफ लिखा हुआ है तो किरपया करके इसका एक proper तरीके से नोट जो है वो जुरूर बनाएं समझ मा आगे इतनी बात अब इसका कब कैसे prefix और suffix लिखना है वो आपको हम बताएंगे वो जो चीज़ आपको हम बताएंगे तो जादा टेंशन नहीं लेना आपको समझ मा आगे ना वो चीज हम आपको बताएंगे ठीक है चले आगे ओके तो अब हमें आपको एक ऐसा एक्जामपल लेता हूँ जहाँ पर पॉली फंचनल ग्रूप्स आ जाएंगे मतलब एक से ज़्यादा फंचनल ग्रूप उसमें आ जाएंगे और हमें उसका नोमनक्लेचर नाम जो है वो लिखना पड़ेगा हो drag theинг फोर एक्जामपल मैंने ऐसा ले लिया तरह सी एस तिरी और यहां पर लगा दिया सी के उपर लगा दिया मेने थीए च कर्या करैसीिट लगदे फिर यहां पर लगा दिया होड़ एकंदे और हमें इस थी कई का आम नुमनक्लेचर उसी के छिशाब सी जोह आपके पास करना पड़ेगा और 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 फंशनल ग्रोप लगा देते हैं इसी में उपर लगा देते हैं उपर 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 लगा देते हैं क्लोरीन और नीचे लगा देते हैं इक, दो, तीन, चार अलगॉल भी लगा दिया, ये भी लगा दिया अचलिये नीचे CN लगा देते हैं और यहाँ पे C लगाकर O, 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 H लगा देते हैं थीन नहीं भईया, दो CO, O, H और यहाँ पे इस carbon का है तो इसमें 2 लगा देंगे तो यह हमने एक compound आपके सामने लिखा है और हमें अब इसका नाम करन करना है नाम लिखना अब इसका तो basic rule से चलना है आपको ज़्यादा tension नहीं लेना है तो basic rule अगर मैं आप लोगों को बताता हूं तो आपको पता चलेगा कि सबसे पहले हमें longest chain ढूंडना है और longest chain ढूंडते हैं टाइम भी आपको ध्यान रखना यह नहीं कि सरफ ढूंड दिया जो suffix का काम करता है main functional group जो सबसे पहला priority किसको मिलेगा इन सारे functional group में से पहले आप उसको देखें तो पहला जो priority मिलता है वो मिलता है acid को यह carboxylic acid COOH को यहाँ पर देख लिए अभी तो दिखाए मैंने यह carboxylic acid यहाँ भी लिखवाए तो आर COOH तो आर का मतलब यह सारे थे कि इधर वाले कारवन से टाइच से यह पुरा हटा दीजे आर वाला portion है तो यह COOH हो गया आपके पास ठीक है चलिए तो main functional group यह सबसे ज्यादा टॉप पे तो longest chain हमने यह वाला बना लिया नंबरिंग भी करेंगे तो आफकोस यही से करेंगे तो एक हो गया दो हो गया तीन हो गया चार हो गया पांच हो गया छे हो गया और एक यह साथ हो गया तो longest chain हमारे पास कितने कारवन का बन गया साथ कारवन का बन गया अब इसके दियान रखना है जब हम नाम लिखेंगे प्रिफिक्स के पहले इसका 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 इनका जब हम नाम लिखेंगे अगर सब हम मिठाइल है तो से स्टार्ट होता है और यह कहानि आपके बोल जो पहले आरहे सबसे पहले आप उसी को लिखेंगे तो कहीं ना कई पहले आपके बस यह दोनों आ रहे हैं इन दोनों में से कोई साइक लिखा जाएगा तो उसमें नाम लिखिए अगर मैं क्लोरो लिखता हूं पहले आएगा थे उसके बाद नीपो उसके बाद इसका लिखना पड़ेगा रहे हैं आपके बास क्या है है साइनो पहला letter capital बागी सारे आप small में लिखते जाएंगे दो नमर में sign हो तो C के बाद क्या आता है E F आता है फिर F आता है ये वला तो 6 नमर पे क्या लिखना पड़ेगा आपको 4 mile तो 6 नमर में आप यहां पे लिखेंगे 4 mile ठीक है इतनी बाद आप यहां जया आता है तो 5 नमर में लिखेंगे तो जहां जहां पे आपके पाद जाते जा रहा है जैसे आलकॉल आया तो आप इस वाले टेबल में आलकॉल को चेक करेंगे आलकॉल का नाम देखेंगे ये प्रिफिक्स के नाम के तरीक गाल एकाम करता है ना जिए उसके वाद इसको थोड़ा इधर कर आजाए थोड़ा सा छोटा भी कर देता हूं ताकि नाम सारा आउप जाए ना चलो चार नंबर पर हमने मिठाइल लिख दिया उसके बाद क्या बच गया एक यही बच गया लास्ट में है ना तो तीन नमबर पर क्या रहेगा आपके पास नाइट्रो चलो बाइआ सारे चब्र 1987 सरा कि हम ने पहले जी इसके बाद में आरे गृप्ट के लिए उसके बाद में फंशनल गूरूप जिसको प्रेफरेंस ओडर मिला था क्या है कार्वॉक्सिलिक एसिड क्या होता है ओ आई सी हेप्टो नॉइक हेप्टेनॉइक एसिड तो यह एक ऐसा एसिड है जिसका नाम यह देख लिए पता नहीं यह कैसा एसिड है तो कुछ इस तरीके से आपके प आपको नहीं मिलेंगे यह तो मैंने आपको ऐसा बता दिया कि हाँ ताकि आपको दिमाग ना बिल्कुल चोकन ना रहे कि हाँ ऐसा कभी आप भी सकता है आएगा नहीं नॉर्मल आते दो तीन एक दो फंशनल गूरूप साथ में रहते हैं दो तीन मैक्सिम में ज्यादे नही यह ना बेंजीन का फॉर्मुला होता है वैसे सीशिक्स एचिक्स हमने आपने पहले भी पढ़ा हुआ है तो बेंजीन का स्ट्रक्चर ऐसे होता है सीशी है ना यह एक हाइड्रोजन और यह एक हाइड्रोजन बेंजीन का एक्ट्वल जो चलब देखने को मिलता हो इस तरीके से रखता देखें कारबन भी श्यूहैं बना देते हैं तो यह भी बेंजन के रिपर्जेंटेशन है यहा तो आप ऐसे रिपर्जेंट करें कि यहां पर बना लगाया फिर यहां पर बना दे बीच में तो अब आपके पास बेंजीन वाले कंपाउंड आते हैं और एक चीज़ और बता दू अगर यह ऐसा आ जाए देखिए यह बेंजीन तो है नो डाउट लेकिन यहां से अगर मैं एक बॉंड निकाल दू इसका मतलब यह कि यहां से एक हाइडोजन हटा दिया गया है और इसको खाली र कुछ और फी अजैनल कमपोंड धिया ज lot देखने विरिष्ट कंपाउंड पाणि में उल्ड हैं जैसको पहले आ गया यहitas किया बेंजीन बेंजीन को पर अगर आपके पास CS3 लग जाए था मुसकर इसका जो को मौन ने ओधा अनन चाहिए नाल से जानतेये मिला नेन धा अगर मैं इसको इसको फिनॉल कहते हैं ध्यान रखेगा इसको क्या कहते हैं चलिए तीसरे पर आ जाते हैं तीसरे फिर से वही बैंजीन पर अगर मैं जो अमोनिय वाला गुरूप था अमीन वाला एनस्टू वो अगर मैं लगा तो इसका कॉमन नहीं होता है अनिलीन तो यह बड़ा ही इंपॉर्टेंट की कंपाउंड है जो हम बहुत ज्यादा फ्रिकंटली पढ़ने वाले अनिलीन के बारे में तीसरा हो गया एक हम ने वह मन बंजो इस तरीके CoH क्रैंड तो इसका नाम बन जाता ह। इसका बैंजो क्या बेंजो साथ बाएक बिद्स्याइब और आपके बात अगर में लगां यहां क्किन अप्र आगर से सुनर जैसे शीद लिए तो यसको मैं क्लोरो बैंजीन बोल दूँगा विख एस Mayo आगे नहीं बताँगा यहां जो हैलो जुक्त हिए पर गर गर कुछ तरीके से एक्स लगा दू तो इसको मैं हैंलो बेंजीन को क्या कहुँगा मैं इसको एलो बेंजीन अब हैलो का मतलब यहां पर देखने को मिल सकते हैं येस नो डाउट देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे अब कौन सा देखने को मिलेंगे मैं वह यहां पर मैं देख लेता हूं ये कादा कौन सा छुट गया और कौन सा बताना है ठीक है वैसे तो अभी कई होंगे बट फिर भी जो मुझे थोड़ा बहुत अभी याद है वह बता देता हूं बाकी कोईस्टिन करेंगे उस तान पे हमें बहुत सारे देखने को मिलेंगे सी एन जब हम हो सकते हैं आपके पास बेंजन के उपर अलग अलग आपके पास क्या कहते हैं और उसका जो नाम है वो हम करते जाते हैं ठीक है चलिए कोई टेंशन वाली बात नहीं फिलाल आप इतना ही रख लिए बाकि अभी हम चैप्टर को जब करेंगे तो वहां पर आपको सारी चीज समझाएं गए हैं वो समझ में आ गए होंगे और अगर ऐसा है तो फटा फट वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंट सर्कल में जरूर कीजेगा तो चलिए अगली वीडियो में विसकली हम चैप्टर को स्टार्ट कर देंगे हैलो अलकेन हैलो आरीन्स को तो मिलते हैं अग झालड़ कर दोगे हैं प्रेंट सिर्फ दिया है अगरो कि वीडियो में जरूर को चैपके प्राट को वीडियो ओफ़र को चैपके अगली को चैपके अगली और दो कि अगली जिए को बागली पाली है